हेलो एवरीवन, मैं Mithun सिंह स्वागत करता हूं आप सभी का। आशा करता हूं आप सभी बहुत अच्छे होंगे। सबसे पहले यहां से आप विनर्स के नाम देख लीजिए। ट्रेडिशनल के अकॉर्डिंग हम लोग सबसे पहले विनर्स के नाम की अनाउंसमेंट करते हैं। अगर आप अपना नाम देखना चाहते हो तो क्वेश्चन ऑफ द डे का सही सही आंसर आपको करना होगा। तो चलिए वेरी फर्स्ट क्वेश्चन आपके सामने ये रहा। थ्री डे इन जो नेशनल लेवल का एक स्क्वैश कंपटीशन हुआ था वो कहाँ शुरू हुआ था? प्रयागराज, उड़ीसा, कर्नाटका या नन ऑफ these. तो देखिए ये जो शुरू हुआ था ना, जिनका पुराना नाम इलाहाबाद और अब प्रयागराज है, यानी कि ए हमारा क्या होगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ेंगे और यहाँ से आप देख सकते हो ये प्रयागराज में शुरू किया गया था और कंपटीशन में एक लाख रुपीज़ का जो प्राइस था ना वो पांच भाग में डिवाइड किया था, फाइव पार्ट्स में डिवाइड किया गया था बॉयज़ एंड गर्ल कैटेगरी में। तो ये अच्छी बात है, जिसमें से अंडर एज इलेवन यहाँ से आप देख सकते हो इलेवन, थर्टीन, फिफ्टीन और नाइनटीन वाले ग्रुप को दिया गया था। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने ये रहा। आपको बस ये बताना है कि किसने, किस स्टेट ने, आई I mean mean, किसने इनॉग्रेट किया था गुजरात निर्मय गुजरात स्कीम। देखिए निर्मय गुजरात, निर्मय का मतलब होता है हेल्दी। हेल्दी गुजरात की शुरुआत किसने करी थी? भूपेंद्र पटेल, अमित शाह, नरेंद्र मोदी या तो नन ऑफ these. तो देखिए ये स्टेट का मसला है, लेकिन फिर भी सेंट्रल वाले आ जाते हैं अगर आपकी सरकार हो तो। तो यहाँ पे आपको बस ये एक और देखो, ये जीके ये है कि गुजरात के नए चीफ मिनिस्टर जो है भूपेंद्र पटेल को बनाया गया है। तो ये एग्जाम में क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है, ए इसका करेक्ट आंसर होगा। आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन के लिए और यहाँ से आप देख सकते हो Gujarat to provide medical checkup for the people above thirty under new scheme, यानी कि तीस से अधिक जिनकी उम्र हो चुकी है उनको नई स्कीम के तहत जो है मेडिकल चेकअप किया जाएगा उनका। आगे बढ़ेंगे वेरी नेक्स्ट क्वेश्चन के लिए, विच इंडियन क्रिश्चियन। देखिए सबसे पहले मैं आपको बता दूं इनका नाम क्या है, मैं वो भी बता दूंगा आपको। ये जो थे पहले ये क्रिश्चियन I mean Hindu थे, उसके बाद इन्होंने क्रिश्चियनिटी में अपने आप को कन्वर्ट किया और अब इनको जो है बहुत दिनों के बाद पोप फ्रांसिस जो कि वेटिकन सिटी में रहते हैं उनको ऑनरी टाइटल दिया जाएगा। तो देखिए ये अच्छी बात है। तो इनका नाम क्या है? तो देखिए इनका जो नाम है ना, ये इनका नाम रहा, ये ऑप्शन सी में। देखो ऑप्शन ना इतने लेम है कि क्या ही बताऊँ। योगी आदित्यनाथ तो हो नहीं सकता है क्योंकि ये आप लोग इनकी इमेज वगैरह देखते होंगे, ये कट्टर हिंदू की इन्होंने इमेज अपनी क्रिएट करी है। नेक्स्ट है बाबा रामदेव। बाबा रामदेव भी हिंदू हैं तो क्रिश्चियनिटी वाली सवाल आती नहीं है। तो यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ ऑप्शन का होगा Devaseelan Pillai is the right answer. यहाँ से आप इनकी इमेज भी देख सकते हो और इन्होंने जो है बहुत कुछ काम किया था, इसलिए इनको जो है ये अवार्ड एटीन सेंचुरी के काम के लिए मिलेगा। आगे बढ़ेंगे और ये तमिलनाडु से हैं, याद रखिएगा, ये भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है, ये तमिलनाडु से हैं, याद रखिएगा इस बात को। आगे बढ़ेंगे वेरी नेक्स्ट क्वेश्चन के लिए, फाइव जी। जी हाँ, आप लोगों ने सुन लिया होगा फाइव जी टेक्नोलॉजी आने वाली है। तो वेरी फर्स्ट कंपनी कौन है, मोबाइल कंपनी जिन्होंने फाइव जी लॉन्च किया है? तो देखिए ये कोई नहीं है, लावा मोबाइल है, जिन्होंने लावा इंटरनेशनल जिन्होंने फाइव जी लॉन्च कर दिया है इंडिया में। यहाँ से आप देख सकते हो five G phone Lava become the very first Indian brand. देखिए इंडियन ब्रांड है, एक और बात मैं देखो एक मिस आउट कर रहा था, ये इंडियन ब्रांड की बात कर रहा हूँ, बाहर वाले ब्रांड नहीं। तो लावा क्या है, इंडियन कंपनी है, तो लावा ने फाइव जी फोन जो है लॉन्च कर दिया है।
आगे बढ़ेंगे उससे पहले आप लोगों को बता दूं, जिन लोगों को नोट्स की अभी ज़रूरत है, बिल्कुल आप पाँच दस दिन क्या पढ़ोगे आपको कोई आइडिया नहीं है, तो आप ओनली टू फिफ्टी में, जो कि इसका प्राइस पहले फोर नाइन नाइन था, इसे हटा करके आप टू फिफ्टी कर दिया गया है। टू फिफ्टी में आप नोट्स परचेज कर सकते हो और हंड्रेड रुपीज़ में जो आपको है प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर मिल जाएगा। तो ये दोनों काम आप ले सकते हो और अगर दोनों चाहिए आपको तो थ्री हंड्रेड आप एक छोटा सा अमाउंट पे करोगे तो आपको प्रीवियस ईयर पेपर और नोट्स भी प्रोवाइड कर दिया जाएगा। Your Mithun Singh at the rate Gmail dot com पे मेल कर लीजिए। If you are Instagram then do follow me at the rate I Mithun Singh, वहाँ से आप इंक्वायरी करके सारी इन्फॉर्मेशन ले सकते हो। अगले क्वेश्चन की ओर हम लोग बढ़ेंगे। आपको बस ये बताना है where has the Kisan Bhavan and bee keeper conference been inaugurated. तो सबसे पहले मैं अब आपको बता दूं, ये दोनों चीज़ों को, बोथ कॉन्फ्रेंस को जो है किसने चेयर किया था, तो उनका नाम है नरेंद्र सिंह तोमर, इंडिया के जो एग्रीकल्चर मिनिस्टर हैं उनका नाम है, और ये नागालैंड में हुआ था। ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। मैं दिखा दूं आपको, यहाँ से आप इनकी इमेज भी देख सकते हो। जी हाँ, ये रहा Narendra Singh Tomar virtually inaugurated Kisan Bhavan and bee keeper conference in Nagaland. तो चलिए आपका आंसर मिल चुका है यहाँ पे। आगे बढ़ेंगे वेरी नेक्स्ट क्वेश्चन के लिए। Who has written the new book survive over Ayodhya, sorry sunrise over Ayodhya. बहुत ही कंट्रोवर्शियल बुक थी, एग्जाम में पूछा जा सकता है। सलमान खुर्शीद जो है इन्होंने इस बुक को लिखा है। सलमान खुर्शीद जो कि कांग्रेस के लीडर हैं, इन्होंने ये किताब लिखा है। देखिए यहाँ से आपको मैं इसकी इमेज भी दिखा सकता हूँ। और ये पुराना जो स्ट्रक्चर था जिस पे विवाद था उनकी इन्होंने कवर पिक्चर लगा रखी है। आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन के लिए, और ये अगला जो क्वेश्चन है वेरी इंपॉर्टेंट है और इसमें दो क्वेश्चन बनेगा। फोर्टीन नवंबर को कौन सा डे ऑब्जर्व या सेलिब्रेट किया जाता है? तो सबसे पहले देखिए ये जो है ऑब्जर्व किया जाता है वर्ल्ड डायबिटीज़ डे। अगर आप इंटरनेशनल जाओगे तो वर्ल्ड डायबिटीज़ डे, अगर इंडिया में आओगे तो ये बाल दिवस के रूप में बनाया जाता है, चाइल्ड डे जो आप बोलते हो ना, वो देख सकते हो आप यहाँ से। ये रही दूसरा क्वेश्चन भी ये है, मैंने पहले ही आपको बता दिया है, यहाँ से आप देख सकते हो। इस दिन जवाहरलाल नेहरू का डेट ऑफ बर्थ था, आई I mean mean, ये उनका हैप्पी बर्थडे हुआ करता था, जिसके कारण इनको बाल दिवस के रूप में ऑब्जर्व किया जाता है। चलिए आगे बढ़ेंगे वेरी नेक्स्ट क्वेश्चन के लिए। Who has been appointed as a new director general of narcotic control bureau? तो देखिए नारकोटिक कंट्रोल ब्यूरो के लिए जो है नया एमडी किसे बनाया गया है, मैनेजिंग डायरेक्टर या डायरेक्टर जनरल किसे बनाया गया है? Atul Karnwali, wait a minute, Atul Karnwali या फिर वेट ए मिनट, आज मेरा फ़ोन काम नहीं कर रहा, अतुल कर्णवाली, आर हरि कुमार, शीलवर्धन, सत्यनारायण प्रधान। तो देखिए इसका जो राइट आंसर होगा आप यहाँ से देख पाओगे, इनकी इमेज भी है और एस एन प्रधान इनका नाम है और इनको जो है अपॉइंटमेंट मिली हुई है। ये चीफ हैं। अब ये सारा इनके अंडर में, इनके कैप्टनसी में अब जो है नारकोटिक टीम अच्छे से चीज़ों को यूटिलाइज करेगी, देखेगी कहाँ पे काम अच्छे से हो रहा है, कहाँ पे नहीं हो रहा है। आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन के लिए, आपके सामने ये रहा। Recently who has been appointed as the brand ambassador of My Circle eleven? तो देखिए मोहम्मद सिराज को जो है ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया है माई सर्कल 11 ऐप का। आप लोग पैसे यहाँ लगाते हो क्या?
लगा सकते हो, मैं इसमें कुछ नहीं बोलूँगा, ये लीगल है इंडिया में। Who has been appointed as the new secretary general of Rajya Sabha recently? तो पीसी मोदी को न्यू सेक्रेटरी जनरल बनाया गया है। Where has the union health minister recently inaugurated the thirty second Hunar Haat? तो देखिए ये हुनर हाट जो है लखनऊ में किया गया था। आगे बढ़ेंगे। Which model has been won the Netra Kumaran in Gran Canaria sailing championship recently? तो ये इन्होंने गोल्ड मेडल जीता हुआ था यहाँ पे। चलिए क्वेश्चन ऑफ द डे की बारी आ चुकी है। क्वेश्चन ऑफ द डे आपके सामने ये रहा। आपको बस ये बताना है इंडिया में इलेक्शन कमीशन कब इस्टेब्लिश हुआ था, अभी के इलेक्शन कमीशन के जो चीफ हैं या फिर हेड हैं वो कौन है, ये दो क्वेश्चन का आप आंसर करोगे। तो चलिए फटाफट कमेंट बॉक्स में कमेंट कर लीजिए, अगले दिन आपका नाम जरूर आएगा। Thank you so much for watching this video, have a good day.